नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का Kanoonigyan चैनल। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि न्यायालय में किसी व्यक्ति के द्वारा आवेदन पत्र तो प्रस्तुत कर दिया जाता है, लेकिन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के बाद में आवेदक स्वयं या आवेदक का कोई अधिवक्ता या अनावेदक और अनावेदक का अधिवक्ता न्यायालय में उपस्थित नहीं होता है या दोनों ही पक्ष न्यायालय में उपस्थित नहीं होते हैं। तो ऐसी स्थिति में उस प्रकरण का न्यायालय के द्वारा क्या किया जा सकता है, इसी बात को आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दर्शकों, क्या होता है कि किसी भी व्यक्ति को अगर किसी व्यक्ति के विरुद्ध आवेदन पत्र प्रस्तुत करना है और कोई सहायता प्राप्त करनी है, तो जब भी कोई व्यक्ति राजस्व न्यायालय के समक्ष कोई आवेदन पत्र प्रस्तुत करता है तो या तो वह स्वयं आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है या अपने अधिवक्ता के माध्यम से न्यायालय में आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है। जब आवेदन पत्र किसी व्यक्ति के खिलाफ प्रस्तुत किया जाता है तो ऐसी स्थिति में अनावेदक जिसको बनाया जाता है, जिसके विरुद्ध आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाता है, उसे भी सूचना पत्र भेजा जाता है। तो सूचना पत्र प्राप्त होने के बाद में अनावेदक स्वयं या उसके अधिवक्ता न्यायालय में उपस्थित हो सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि न्यायालय में आवेदक या आवेदक के अधिवक्ता या अनावेदक या अनावेदक के अधिवक्ता या दोनों पक्ष उपस्थित नहीं होते। तो ऐसी स्थिति में Madhya pradesh bhu rajaswa sanhita की धारा 35(2 के तहत कार्यवाही की जाती है। तो Madhya pradesh bhu rajaswa sanhita की धारा 35(2 क्या कहती है उसको भी हम समझ लेते हैं। 35(2 में दिया गया है कि यदि राजस्व अधिकारी के समक्ष के मामले या कार्यवाही का कोई पक्षकार उस पर सूचना या समन की सम्यक तामील हो जाने के पश्चात उस तारीख को जो सुनवाई के लिए नियत की गई है उपसंजात नहीं होता है, तो वह मामला यथास्थिति उसकी अनुपस्थिति में सुना तथा अवधारित किया जा सकेगा या अनुपस्थिति के कारण खारिज किया जा सकेगा। तो देखिए दर्शकों, इसका मतलब यह होता है कि जिस व्यक्ति ने आवेदन पत्र राजस्व न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया है वह आवेदक स्वयं या उसके अधिवक्ता नियत पेशी दिनांक को जिस दिन तारीख लगी हुई है उस तारीख को उपस्थित नहीं होते हैं, तो ऐसी स्थिति में उस आवेदन पत्र को न्यायालय के द्वारा खारिज कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह होता है दर्शकों कि Madhya pradesh bhu rajaswa sanhita की धारा 35(2 के तहत कार्यवाही करते हुए न्यायालय जो है वह यह करेगा कि यदि आवेदक या आवेदक के अधिवक्ता न्यायालय के समक्ष उपस्थित नहीं होते हैं जो उसमें पेशी दिनांक नियत की गई है, तो ऐसी स्थिति में आवेदक के आवेदन पत्र को राजस्व न्यायालय के द्वारा खारिज कर दिया जाएगा, या यदि अनावेदक व्यक्ति जो है वह नियत पेशी दिनांक को स्वयं या उसके अधिवक्ता के माध्यम से उपस्थित नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में उस प्रकरण में एक पक्षीय आदेश पारित किया जा सकता है। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज की दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।